नमस्कार। कहते हैं कि अगर आपको सफलता पानी है, अगर आपको लाइफ में कुछ समथिंग न्यू अचीवमेंट करना है, तो आपको comfort zone से बाहर निकलना होगा। एक बात ध्यान रखना, क्या बड़े बड़े सक्सेसफुल लोग हुए हैं वो भी comfort zone उन्होंने भी छोड़ा है? क्या अपन comfort zone में रहते हुए सफलता हासिल नहीं कर सकते हैं? सभी कहते हैं कि comfort zone छोड़िए, comfort zone छोड़िए, रिस्क लीजिए। आज मैं आपको बताऊंगा कि बिना comfort zone छोड़े भी आप कुछ कर सकते हो, आपको सफलता हासिल कर सकते हो, आप कुछ अचीवमेंट कर सकते हो। जरूरी नहीं सक्सेस के लिए comfort zone ही छोड़ना है। हां, आपको कुछ करना होगा, एक्स्ट्रा एफर्ट करना होगा, वो सब कुछ करना होगा। सबसे पहले तो ये देखिए comfort zone क्या होता है। Comfort zone यानी जहां आपको काम करने में खुशी लगे, जहां आपको एक्स्ट्रा एफर्ट ना हो, जहां आपको कोई रिस्क ना उठानी पड़े, वो आपके लिए comfort zone होता है। आपके लिए क्या, हर इंसान के लिए वो comfort zone होता है। जैसे हिंदी मीडियम का बच्चा हिंदी में अच्छा फ्लुएंट बोलता है, सब कुछ करता है, लेकिन उसे इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, इंग्लिश बोलने में उसका कॉन्फिडेंस वीक होता है, वो इंग्लिश में बात नहीं करना चाहता है। ये उसके लिए comfort zone नहीं होगा, उसका comfort zone उसके लिए हिंदी मीडियम क्या होगा। जैसे कि आप किसी सिटी में रहते हो और आपकी अच्छी भली नौकरी है, आप पचास हज़ार रुपये महीना कमा रहे हो, अगर अगर आपको दूसरी सिटीज़ में जाना है, वहाँ पर आपको एक लाख भी मिल रहा है तो आप नहीं जाओगे, क्योंकि आप अपने परिवार, रिश्तेदार, दोस्त और फैमिली क्रिएट कर चुके हो उस सिटी में। आपको वो सिटी छोड़ना बहुत अच्छी नहीं लगती, इसीलिए आप comfort zone में रहना पसंद करते हो। भले ही आपको वहां पर ग्रोथ ज्यादा मिल रही है दूसरी सिटी में, लेकिन आप छोड़ के नहीं जाओगे, क्योंकि वहां पर आपका परिवार बसा हुआ है, आपने वहां पर घर बसाया हुआ है, सारे दोस्त वहां हैं, रिश्तेदार है, सारा जो एक बेस्ट इन्वायरमेंट है ना वो वहां पर है। इसीलिए आप comfort zone नहीं छोड़ना चाहते। अब बिना comfort zone छोड़े आप क्या कुछ कर सकते हो, सबसे पहले ये देखिए। सबसे पहले तो आप अपने डर को पहचानें कि आप किस बात से डरते हो। देखिए, कभी-कभी इंसान कुछ नया करना चाहता है तो उसे डर रहता है, पैसों का डर रहता है, भावात्मक डर रहता है, समाज का डर रहता है, लोग क्या कहेंगे। आप अपने अंदर को डर को पहचानिए कि वाकई में आप किस बात से डरते हो, वाकई में आप क्यों कुछ करने से डरते हो। एक बात है कि आपको कुछ करना है ना तो comfort zone छोड़ना जरूरी नहीं है। सबसे पहले तो आप जहां रह रहे हो वहां रहते रहिए।
वहां पर आपको कुछ करना है, आप कुछ करना चाह रहे हो करिए, लेकिन उसके अंदर उससे पहले अपने डर को देखिए कि आपको किस बात से डर लग रहा है। उस डर को आप रिमूव करें, धीरे धीरे रिमूव करें, एक्स्ट्रा जल्दी ना हो तो धीरे धीरे रिमूव करें। और दिमाग से ये निकाल ले कि लोग क्या कहेंगे, भावात्मक विचार निकाल दे, सामाजिक विचार क्या करें ये निकाल दे। क्योंकि एक बात ध्यान रखें, लोगों की तो बात है, लोग तो कुछ भी कहते हैं। तो सबसे पहले तो आपको आगे बढ़ना है ना, सबसे पहले अपने मन के अंदर जो डर है उस डर को निकालना, और वो डर क्या है उस डर के अपने बारे में सोचना, तभी आप कुछ कर पाओगे। डर को निकालना बहुत जरूरी है। रिस्क ले, कहता है ना कि comfort zone छोड़ना होगा, आपको रिस्क लेनी होगी। मैं भी आपको कह रहा हूं रिस्क ले, लेकिन कैसे ले वो आपको बताऊं। Comfort zone मत छोड़ना, फिर रिस्क लेना। Comfort zone छोड़कर रिस्क ली तो आप ना इधर के रहोगे ना उधर के, आगे खाई पीछे कुआं, जाओगे कहां? Comfort zone तो आपका होना जरूरी है। रिस्क ली, सक्सेस नहीं हुए, फट Comfort Zone में आ गए, टेंशन नहीं। लेकिन कहीं रिस्क इतनी ले ली, पीछे Comfort Zone भी नहीं है, जाओगे कहां? मरना ही पड़ेगा आपको। तो ऐसा मत करना। रिस्क लेना, कैसे रिस्क लेना देखिए, जैसे कि आपकी बीस हजार की सैलरी, तीस हजार की सैलरी है, पचास हजार की सैलरी, पचास हजार की सैलरी में ज्यादा नहीं तो महीने के आप पांच हजार बचाइए। उन पांच हजार को बचाते बचाते साल के कितने हुए? साठ हजार रुपए। अब साठ हजार से आप कोई भी छोटी मोटी रिस्क उठा सकते हैं, और वो साठ हजार ऐसे होने चाहिए, माइंड में ये होना चाहिए कि साठ हजार अगर मेरे डूब भी गए, नुकसान भी हो गए, तो मेरे Comfort Zone पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मेरी लाइफ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मेरे परिवार के लिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मेरे परिवार की जैसी जिंदगी चल रही है वैसी चलती रहेगी। तो, तो आप उस पैसे की रिस्क उठाएं, वरना आपकी सैलरी तो है कम और आप रिस्क उठाने चले तेज। जब आपको बिजनेस सक्सेस नहीं हुई तो आपके पीछे आपका परिवार हिल जाएगा और आप भी हिल जाओगे। तो ऐसी रिस्क लेने से क्या मतलब? Comfort Zone हमेशा रख-, रखना रिस्क के साथ में। बिजनेस है, व्यापार है, सफल हो या ना हो, नुकसान भी हो सकता है। जैसे ही नुकसान हुआ आ गए Comfort Zone में। तो रिस्क कैसी लेनी आज मैंने बताया। रिस्क ऐसी लेनी कि कुछ पैसे इतने इकट्ठे करना, या थोड़े भी हो उतने इकट्ठे करना कि वो पैसे अगर डूब भी जाए तो आपकी लाइफ पे, आपकी लाइफ स्टाइल पर कोई फर्क नहीं पड़े। वो रिस्क आपके लिए सबसे बेस्ट रिस्क होगी।
वरना आप मध्यम वर्गीय हैं, आप नौकरी पेशा है और थोड़ा सा भी रिस्क ले लिया ना, थोड़ा सा भी रिस्क और बिजनेस में नुकसान हो गया ना तो आपको मानसिक तनाव, भावात्मक तनाव, सामाजिक तनाव, रिश्तेदारों का तनाव, परिवार का तनाव और आर्थिक तनाव आपको जीने नहीं देगा। इसलिए सबसे पहले तो मेरी आपसे यही राय है कि रिस्क लें, comfort zone के साथ में रिस्क लें, अपना comfort zone न छोड़ें। रिस्क उतनी लें जितनी आप सहन कर सकें। रिस्क उतनी लेना कि जैसे दस हजार ले रहे हो तो दस हजार डूब भी जाए तो आपको कोई फर्क नहीं पड़े, वह रिस्क ले और वापस comfort zone में आके बैठ जाए। Comfort zone को मत छोड़ना, मैं यही कह रहा हूं आपको वापस। और कहता हूं comfort zone को बिना छोड़े भी लोगों ने बहुत कुछ किया है। एयू बैंक आज ऑल ओवर इंडिया में इसकी ब्रांच है, जीरो से शुरुआत की थी, क्या उन्होंने comfort zone छोड़ा? नहीं। लिज्जत पापड़ दस लेडीज ने स्टार्ट किया था और बहुत ही कम पैसों में स्टार्ट किया था, क्या उन्होंने comfort zone छोड़ा? नहीं। उत्कर्ष क्लासेस एक छोटे से कमरे में क्लासेस स्टार्ट की, क्या उन्होंने रिस्क ली? नहीं। Comfort zone में रहते हुए आगे बढ़े। बीकाजी भुजिया एक छोटी सी दुकान में हलवाई का काम किया और आज हर जगह बीकाजी भुजिया का नाम है। कैसे? क्या उन्होंने comfort zone छोड़ा? नहीं। ये सब वही उदाहरण है, वही एग्जाम्पल है, इन्होंने comfort zone के साथ में काम किया और सक्सेस हुए। इसलिए आप जोश जोश में, आप हिम्मत हिम्मत में, कोई आपको मोटिवेट करता हो comfort zone छोड़ो, रिस्क लो, आगे बढ़ो, comfort zone छोड़ के रिस्क लेके आगे बढ़ गए, पीछे क्या हुआ? बिजनेस सक्सेस नहीं हुआ, खाई में गिर गए। कौन बचाने आएगा आपको? कोई नहीं आएगा। आगे बढ़ना है तो comfort zone के साथ में बढ़िए। और दूसरा एक बात है, कुछ भी आपको कुछ करना है ना, सबसे पहले तो अपने अंदर ऐसी क्वालिटी देखिए, आप ऐसा क्या कर सकते हो, आपके अंदर ऐसा क्या है जिसको आप डेवलप करके, अपनी पर्सनालिटी डेवलप करके आपसे पैसे अर्न कर सकते हो। हो सकता है कि थोड़ी बहुत भी आपके अंदर ऐसी क्वालिटी हो तो एक्सपर्ट से मदद ले, किसी जानकार से मदद ले कि मैं अपनी क्वालिटीज कैस, कैसे बढ़ा सकता हूं। हर इंसान के अंदर कुछ न कुछ तो खूबी होती है, लेकिन अंदर से निखारना होता है। बस comfort zone के साथ में अपने खूबी निकारिए, अपनी क्वालिटी सुधारिए, आप comfort zone के साथ में भी सक्सेस हो सकते हो। तो ये कुछ बातें हैं, बिना comfort zone छोड़े भी आप बहुत कुछ कर सकते हो। और मेरी तो आपसे यही राय है, रिस्क लेना, सब कुछ करना, लेकिन comfort zone भी साथ में रखना, एक साइड में comfort zone भी रखना कि मान लो आप रिस्क से गिर गए तो आपके पास बचने की जगह होने चाहिए। आप रिस्क ली, हाई ली, आप बिजनेस में ऊपर बढ़े, नहीं सक्सेस हुए तो वो जो comfort zone आपने छोड़ रहा है उसमें आके बैठ जाइए। लेकिन आप comfort zone ही छोड़ के आगे बढ़ जाओगे तो आप कहां बैठोगे? आप शून्य पे आ जाओगे। इसीलिए जीवन में आगे बढ़ना तो हमेशा comfort zone के साथ में बढ़ना, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस आपके साथ में रहेगा। कहेगा यार सक्सेस हो, अनसक्सेस हो गया तो कोई बात नहीं, मेरे पास ये सोर्स है। वो सोर्स आपके पास होना चाहिए, वो सोर्स आपको कॉन्फिडेंस देता है और वो सोर्स ही आपको आगे बढ़ने की हिम्मत देता है।